हेलो दोस्तों, मैं आपका दोस्त, आपका होस्ट अनुराग सिंह आपके बीच में हाजिर हूँ एक नई सीरीज़ लेके। इस सीरीज़ में हम डिस्कस करेंगे किरण पब्लिकेशन की बुक एसएससी सामान्य अध्ययन के 12000 से ज़्यादा क्वेश्चन। ये इस सीरीज़ का पहला वीडियो है, तो आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन, पुरालेख विद्या का अभिप्राय है। तो पुरालेख विद्या का अभिप्राय क्या है, इसको जानने से पहले हमें जानना होगा पुरालेख किसे कहते हैं। पुरालेख जो है वो दो शब्दों से बना है, पुरा और लेख। पुरा का अर्थ होता है प्राचीन और लेख का अर्थ होता है लेखन। तो प्राचीन समय में जो लेखन होता था उसके अध्ययन की बात हो रही है। तो पुराने समय में जो लिखा जाता था वो हम लिखते थे पत्थरों के ऊपर, क्योंकि उस समय कागज़ का आविष्कार तो हुआ नहीं था। तो राजा महाराजाओं को जब अपने जीते गए युद्धों के बारे में लिखना होता था, अपने जीवन चरित्र के बारे में लिखना होता था, तो वो क्या करते थे, उन बातों को पत्थर के ऊपर छैनी हथौड़ी की सहायता से लिखवा देते थे और उसी को प्रजा पढ़ती थी। तो पुरालेख में यानी प्राचीन समय के लेखन में हम शिलालेखों का अध्ययन करते हैं, यानी शिलाओं पे लिखे हुए लेख को पढ़ते हैं, यानी पत्थरों पे लिखे हुए लेखों को पढ़ते हैं। तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। दूसरा क्वेश्चन है, प्राचीन काल में स्रोत सामग्री लिखने के लिए प्रयुक्त भाषा थी। मतलब प्राचीन समय में जब हमें किसी चीज़ को लिखना होता था तो हम किस भाषा का प्रयोग करते थे? तो इसका सही आंसर होगा संस्कृत, क्योंकि संस्कृत जो है वो दुनिया की सबसे प्राचीनतम भाषाओं में से एक है। संस्कृति संस्कृत से ही मैथिली, हिंदी, उर्दू, कश्मीरी, ओड़िया, बंगला, मराठी, सिंधी, पंजाबी, नेपाली, ये सारी भाषाएं उत्पन्न हुई हैं। संस्कृत जो है वो हिंदू धर्म की, बौद्ध धर्म की प्रमुख भाषा रही है। और बौद्ध धर्म की जो महायान शाखा है उसके ग्रंथ भी संस्कृत में मिलते हैं। हमारे जो ग्रंथ हैं जैसे महाभारत, रामायण, ये सभी संस्कृत में मिलते हैं। संस्कृत की व्याकरण की पुस्तक अष्टाध्यायी जो पाणिनि द्वारा लिखी गई है वो सबसे प्राचीनतम व्याकरण ग्रंथों में से एक है। संस्कृत की जो लिपि है वो देवनागरी है और हिंदी की लिपि भी देवनागरी है। और आपको ये बात भी जाननी चाहिए कि जो भारतीय संविधान की आठवीं अनुसूची है जिसमें 22 भाषाओं का उल्लेख है, उसमें भी संस्कृत का उल्लेख है और उत्तराखंड राज्य की राजभाषा भी संस्कृत है। तीसरा क्वेश्चन, मानव द्वारा प्रयुक्त की गई पहली धातु कौन सी थी? ये बहुत ही आसान सवाल है, इसका सही आंसर है कॉपर, तांबा। सबसे पहले मानव ने तांबे का इस्तेमाल शुरू किया था और उस युग को ताम्रपाषाण युग कहते हैं, जब तांबे का इस्तेमाल किया जाना शुरू हुआ। चौथा क्वेश्चन है, महापाषाण संस्कृति हमें दक्षिण भारत के उस ऐतिहासिक युग से परिचित कराती है जब महापाषाण काल में उपयोग में लाए जाते थे क्या? तो देखिए, सबसे पहले आपको महापाषाण का अर्थ समझना होगा कि ये शब्द आया कहाँ से। देखिए, जो हमारा जो दक्षिण भारत है, दक्षिण भारत में जब लोग मर जाते थे तो उन्हें दफनाया जाता था।
दफनाने के लिए मिट्टी खोदी जाती थी, आदमी को उसके अंदर डालते थे, मिट्टी ढक दी जाती थी। फिर कोई और व्यक्ति मान लीजिए मर गया या उसका देहांत हो गया, तो उसको जब दफनाने के लिए लाते थे तो कैसे पता चलेगा कि पिछले व्यक्ति को कहाँ दफनाया था? क्या पता फिर वो गड्ढा खोदे और वहाँ पहले से ही एक लाश मिले, तो वहाँ तो नहीं दफना सकते हैं। तो इसलिए वो क्या करते थे, उन कब्रों के ऊपर बड़े-बड़े पत्थर रख देते थे, जिससे कि अगली बार जब किसी को दफनाने के लिए वो वहाँ आए तो उन्हें पता चल जाए कि इस जगह पे नहीं खोदना है, यहाँ पहले से ही एक लाश दफनाई जा चुकी है। तो क्योंकि वहाँ पे पत्थर रखे जाते थे और पत्थर को ही पाषाण कहते हैं और बड़े पत्थर होते थे, इसलिए उन्हें महापाषाण कहते थे। तो महापाषाण संस्कृति का क्या अर्थ हुआ कि बड़े पत्थर से घेरी हुई समाधियाँ या फिर कब्रें। तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा, तीसरा आंसर, तीसरा ऑप्शन सही है। पांचवा क्वेश्चन है, धातु से बने सिक्के सबसे पहले प्रकट हुए थे। सबसे पहले जब आ, हमने देखिए क्या है कि खुदाई की, तो हमें जो धातु के सिक्के मिले हैं वो बुद्ध के काल में, वो बुद्ध के काल से संबंधित हैं। जो महात्मा बुद्ध थे, गौतम बुद्ध, उनके समय ही धातु के बने सिक्के सबसे पहले प्रयोग में आए। पहले तो हम लोग सिक्कों का इस्तेमाल करते ही नहीं थे। सबसे पहले वस्तु विनिमय पद्धति का इस्तेमाल किया जाता था, जब लोग वस्तुओं का आदान प्रदान करते थे। जैसे मेरे पास चावल है, आपके पास चीनी है, मुझे चीनी की आवश्यकता है, आपको चावल की, तो आप मुझसे चावल ले लेंगे और मैं आपसे उतनी ही मात्रा में चीनी ले लूँगा। लेकिन उसमें एक समस्या ये थी, मान लीजिए मुझे तो चीनी की आवश्यकता है लेकिन आपको चावल की आवश्यकता है ही नहीं, तो आप मेरा चावल क्यों लेंगे और मुझे चीनी क्यों देंगे? तो इसमें उस व्यक्ति को खोजना बहुत ही आ, मुश्किल हो जाता था जिसे उसी चीज़ की आवश्यकता है जो मेरे पास है, और उसके पास वो चीज़ होनी चाहिए जिसकी आवश्यकता मुझे है। तो इसलिए फिर हमने सिक्कों का आ, सिक्के डालना शुरू किया। सबसे पहले पुराने सिक्कों को आहात कहा जाता था, क्योंकि उसके ऊपर बहुत ही तेज़ आघात करके, जैसे मान लीजिए क्या करते थे, एक लोहा लेते थे। उस समय तो ऐसा नहीं था कि कोई आ, मशीन है, तो उस समय क्या करते थे, लोहे के ऊपर किसी चीज़ से बहुत तेज़ आघात करते थे। आघात करना का मतलब होता है चोट करना, तो उस पर एक निशान छप जाता था, तो इसलिए उन सिक्कों को क्या कहते थे, आहात कहते थे। कालीबंगन किस प्रदेश में स्थित है? इसका सही आंसर हो जाएगा राजस्थान। कालीबंगन जो है वो राजस्थान के हनुमानगढ़ जिले में स्थित है और ये सिंधु सभ्यता के तीन बड़े नगरों में से एक है। सबसे बड़ा नगर है मोहनजोदड़ो, उसके बाद है हड़प्पा और तीसरा है कालीबंगन। कालीबंगन से जुते हुए खेतों के साक्ष्य मिले हैं, इस बात को याद रखिएगा। हड़प्पा की सभ्यता के बारे में कौन सी उक्ति सही है? मतलब निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी बात है जो हड़प्पा की सभ्यता के बारे में सही है? पहली बात कि उन्हें अश्वमेघ की जानकारी थी, ये गलत है। हड़प्पा सभ्यता के लोगों को घोड़े के बारे में, अश्व के बारे में कोई जानकारी नहीं थी। दूसरा, गाय उनके लिए पवित्र थी, इस बात के भी कोई साक्ष्य नहीं है कि हड़प्पा सभ्यता के लोग गाय को पवित्र मानते थे। इस बात के साक्ष्य हैं कि वैदिक सभ्यता के लोग गाय को पवित्र मानते थे, लेकिन हड़प्पा सभ्यता के लोग गाय को पवित्र मानते थे या नहीं, इसका कोई भी साक्ष्य हमारे पास उपलब्ध नहीं है। तीसरा है, उन्होंने पशुपति का सम्मान करना आरंभ किया था। ये बात एकदम सही है कि जो हड़प्पा सभ्यता के लोग थे वो पशुपतिनाथ की पूजा करते थे और जो हड़प्पा नगर है वहाँ से प्राप्त जो मोहरें हैं उनमें उनकी प्रतिमा बनी हुई है, उनकी छाप बनी हुई है, जिसमें उनके एक और बाघ बैठा है, एक हाथी बैठा है, गेंडे बैठे हैं और पैर के नीचे उनके एक भैंस है और दो हिरण है। तो इससे ये इस प्रतिमा से ये ज्ञात होता है कि वो लोग जो हैं पशुपतिनाथ का सम्मान करते हैं। तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। हड़प्पा के लोगों की सामाजिक पद्धति कैसी थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उचित समतावादी। देखिए हड़प्पा के लोग जो हैं उसमें कुछ लोग बहुत ही धनी थे, कुछ लोग मध्यम वर्ग थे के थे, कुछ लोग निम्न वर्ग के भी थे और कुछ लोग जो थे वो शासक थे। लेकिन जो वहाँ की नगरीय सभ्यता दिखाई देती है उसमें क्या है, सभी लोगों के घर जो हैं वो एक समान बने हुए हैं, उन्हें घेरा गया है और सभी लोगों का जो सभी लोगों के घर के दरवाजे पीछे की ओर खुलते हैं, सड़क की ओर नहीं खुलते हैं। ये सारी बातें ये दिखाती हैं कि वहाँ पे समानता काफ़ी थी, किसी भी प्रकार का संघर्ष नहीं था उच्च और उच्च वर्ग में और निम्न वर्ग में। तो यहाँ पे उचित समतावादी सामाजिक पद्धति दिखाई देती है। तो इसका ऑप्शन ए सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की खुदाई में मिले अवशेषों में तत्कालीन व्यापारिक और आर्थिक विकास के द्योतक निम्न में से कौन से हैं? मतलब किन बातों से पता चलता है, खुदाई में ऐसे कौन से अवशेष मिले हैं जिनसे ये पता चलता है कि सिंधु घाटी सभ्यता व्यापारिक और आर्थिक रूप से बहुत ही विकसित थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बी, मुद्राएं। सिंधु घाटी सभ्यता जो है वहाँ पे कुछ कॉइन्स जो हैं वो मेसोपोटामिया सभ्यता के भी मिले हैं। मेसोपोटामिया से सभ्यता के कॉइन्स मिलने का ये अर्थ है कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मेसोपोटामिया तक व्यापार करते थे, तभी तो वहाँ के सिक्के यहाँ आए। अगर मान लीजिए आपको इंडिया से डॉलर मिलते हैं तो इसका अर्थ क्या होगा कि जो अमेरिका के लोग थे वो भारत आते थे, तभी तो किसी प्रकार से वो पैसा भारत पहुँचा है। तो इससे पता चलता है कि वो लोग व्यापारिक और आर्थिक रूप से बहुत ही विकसित थे। अगला क्वेश्चन है, भारत में खोजा गया सबसे पुराना शहर कौन सा है? तो इसका ऑप्शन ए सही है, हड़प्पा। हड़प्पा 1921 में खोजा गया, इसकी खोज की दयाराम साहनी ने और यही भारत का खोजा गया सबसे पुराना शहर है। इससे अगला क्वेश्चन है, हड़प्पा स्थलों की खुदाई में निम्नलिखित में से क्या नहीं मिला? कौन सी चीज़ है जो नहीं मिली है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा शिखर सहित मंदिर। देखिए नालियाँ और कुएं मिले हैं, मोहनजोदड़ो में तो कुएं घर के अंदर मिले हैं और नालियाँ बहुत ही अच्छी थी हड़प्पा सभ्यता की, ढकी हुई थी, मतलब सड़क के बीच में होती थी और ढकी रहती थी, ढकी हुई, ढका हुआ ड्रेनेज सिस्टम है वहाँ का। दुर्ग मिला है, ध्यानागार भी मिला है ध्यान लगाने की, लेकिन शिखर सहित मंदिर नहीं मिला है। किसी भी मंदिर का साक्ष्य पूरी सिंधु घाटी सभ्यता में कहीं भी नहीं मिला है। और कितने दुख की बात है, आज हम लोग इतने मॉडर्न होने के बाद भी मंदिर और मस्जिद पर लड़ाइयाँ करते हैं, लेकिन उतने प्राचीन समय में भी कोई भी मंदिर के साक्ष्य आपको नहीं मिलते हैं। तेरहवां क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी की प्राचीन संस्कृति और आज के हिंदू धर्म के बीच संबंध का प्रमाण किसकी पूजा से मिलता है? तो इसका आंसर हो जाएगा पत्थर, पेड़ और पशु। आज के लोग भी पत्थर को पूजते हैं जो हिंदू धर्म में हैं, जैसे शिवलिंग हो गया, शिवलिंग की पूजा करते हैं, उस समय भी लोग पत्थर की पूजा करते थे। पेड़, पेड़ की पूजा आज भी करते हैं, जैसे तुलसी की पूजा की जाती है, बरगद की पूजा की जाती है, उस समय भी लोग पेड़ को पूजते थे। बल्कि हड़प्पा सभ्यता के जो लोग थे वो प्रकृति से बहुत ही प्रेम करते थे, वो धरती माता को भी पूजते थे। और पशु की पूजा, पशुपतिनाथ की पूजा की जा रही है और आज भी हम लोग गाय को पूजते हैं। ये बात अलग है कि हड़प्पा सभ्यता में गाय को पवित्र नहीं माना गया है, वैदिक सभ्यता में माना गया है, लेकिन आज भी हम गाय की पूजा करते हैं और वो लोग भी पशु की पूजा करते थे, तभी तो वो पशुपतिनाथ की पूजा करते थे। तो इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, ईंटों की कृत्रिम गोदी वाला एकमात्र सिंधु स्थल कौन सा था? देखिए डॉकयार्ड की बात हो रही है तो डॉकयार्ड का मतलब होता है कि जो जहाँ पे जहाज आके खड़े होते हैं उन्हें हम डॉकयार्ड कहते हैं। तो इसका आंसर ए सही हो जाएगा, लोथल। लोथल जो था वो एक बंदरगाह था। बंदरगाह का मतलब होता है जहाँ पे जहाज आके खड़े होते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लोथल। लोथल जो है वो सिंधु घाटी सभ्यता का एक बंदरगाह है जो कि गुजरात में है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता के टेराकोटा की मूर्तियों में निम्नलिखित में से कौन सा पालतू जानवर विद्यमान नहीं था? तो इसका सही आंसर गाय हो जाएगा। बार बार बता चुके हैं कि भैंस मिली है, भेड़ मिले हैं, सुअर मिली है, लेकिन गाय नहीं मिली है। गाय के मिलने का कोई भी साक्ष्य सिंधु घाटी सभ्यता में नहीं मिला है। उससे अगला क्वेश्चन आपका है सोलहवां क्वेश्चन, बिना दुर्ग के एकमात्र सिंधु नगर कौन सा था? तो ऐसा शहर था चन्हूदड़ो। चन्हूदड़ो पाकिस्तान में है, जिसकी खोज 1931 में हुई। ठीक है, ये सिंधु नदी के किनारे है और ये तीसरा खोजे जाने वाला तीसरा शहर है। सबसे पहले हड़प्पा की खोज हुई जिसे दयाराम साहनी ने खोजा। दूसरे नंबर पे आपके मोहनजोदड़ो की खोज हुई जिसे राखलदास बनर्जी ने खोजा, और तीसरे नंबर पे खोज हुई चन्हूदड़ो की। चन्हूदड़ो की खोज किसने की? गोपाल मजूमदार ने। ठीक है, तो ये याद रखेंगे, इसका सही आंसर हो जाएगा चन्हूदड़ो। देखिए क्या है कि हड़प्पा में जितने भी नगर मिले हैं उन सभी की किलाबंदी की गई है, यानी उनके चारों तरफ बाउंड्री, जैसे आजकल होती है ना कॉल-, कॉलोनी के बाहर बाउंड्री कर देते हैं चोर से बचने के लिए, उसी प्रकार से उस समय भी पशु से बचने के लिए या जंगली जानवरों से बचने के लिए क्या किया गया था कि जहाँ लोग रहते थे तो लोगों ने घरों के किनारे यानी गांव के किनारे, नगर के किनारे चार दीवारी की थी, तो दुर्ग बन गया था वो एक। तो चन्हूदड़ो जो है वो एकमात्र ऐसा सिंधु नगर है जहाँ पे दुर्ग नहीं मिलता है, तो इसको याद रखेंगे, इसका ऑप्शन फोर सही है। सत्रहवां क्वेश्चन है कि सिंधु घाटी सभ्यता की मुख्य विशेषता क्या थी? जो सिंधु घाटी सभ्यता के लोग थे उनकी मुख्य विशेषता क्या थी? तो वो लोग व्यवस्थित शहरी जीवन जीते हैं। ये बात ध्यान रखने वाली है कि जो सिंधु घाटी सभ्यता थी वो एक नगरीय सभ्यता थी, शहरी सभ्यता थी। वहाँ लोग कृषि नहीं करते थे, वहाँ लोग व्यापार करते थे, चीज़ें खरीदते बेचते थे, ठीक है। तो इसका ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। पशु चारण तो वो करते नहीं थे, मैंने बता दिया, वो कृषि नहीं करते थे। जाति समाज व्यवस्था, जाति का भी इतना कोई भेदभाव नहीं था उस समय, और प्रकृति के बलों की पूजा ये की जाती थी, लेकिन ये विशेषता नहीं है। सबसे मुख्य विशेषता सिंधु घाटी सभ्यता की यही है कि वो लोग शहरी जीवन जीते थे और व्यवस्थित शहरी जीवन जीते थे। वहाँ पे जो आप गलियाँ देखेंगे, सड़कें देखेंगे, एकदम चौड़ी चौड़ी हैं, नब्बे डिग्री पे एक दूसरे को काटती हैं, ग्रिड बनाती हैं, तो इससे समझ आता है कि वो लोग एक व्यवस्थित शहरी जीवन जीते थे। क्वेश्चन नंबर अठारहवां है, सिंधु घाटी सभ्यता के लोग प्राय अपने मकान बनाते थे, किससे? पक्की ईंटों से, पत्थर से, लकड़ी से या उपयुक्त सभी से। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पक्की ईंटों से। इसीलिए कह रहे हैं कि वहाँ की जो सभ्यता थी, अभी पिछला क्वेश्चन भी यही था कि कैसा, क्या मुख्य विशेषता थी कि वो लोग व्यवस्थित शहरी जीवन जीते थे। जैसे गाँव में आप जाते हैं तो आपको मिट्टी के घर मिलते हैं, लेकिन शहरों में जाते हैं तो क्या पक्की ईंटों के घर मिलते हैं। तो इसी प्रकार से सिंधु घाटी सभ्यता के लोग भी अपने मकान जो है वो पक्की ईंटों से बनाते थे। इससे भी ये साबित होता है कि उन वो जो है एक व्यवस्थित शहरी जीवन जीते थे। क्वेश्चन नंबर उन्नीसवां है, देवी माता की पूजा संबंधित थी। तो ये भी सिंधु घाटी सभ्यता, मैंने आपको पहले भी बताया कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग धरती की पूजा करते थे, प्रकृति की पूजा करते थे। धरती भी एक तरीके से माता है, प्रकृति भी माता है, तो वो लोग देवी माता की पूजा करते थे। और आप ये भी कह सकते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता जो थी वो मातृसत्तात्मक थी। जैसे आजकल पितृसत्तात्मक समाज है, उस समय मातृसत्तात्मक समाज था, मतलब महिलाओं को ज़्यादा माना जाता था। उस समय महिलाएं कुंवारी रह सकती थी, उनको पढ़ने के अधिकार थे, पर्दा प्रथा नहीं थी, तो ऐसी चीज़ें थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता में देवी माता की पूजा होती थी। बीसवां क्वेश्चन है कि मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा था? तो मोहनजोदड़ो में जो सबसे बड़ा भवन मिला है वो मिला है आपका अन्नागार।
तो ये अन्नागार तो इसमें दिख नहीं रहा है, तो ये दूसरे ऑप्शन को ध्यानागार नहीं होगा, ये अन्नागार होगा। अन्नागार को ही ध्यानागार कहते होंगे, जहाँ पे धान रखी जाती हो या फिर अन्न रखे जाते हों। तो अन्नागार सबसे बड़ा भवन है और दूसरे नंबर पे है विशाल स्नानागार। बल्कि मोहनजोदड़ो का सबसे बड़ा भवन अन्नागार नहीं है, पूरी सिंधु घाटी सभ्यता का ही सबसे बड़ा भवन अन्नागार है। तो ये याद रखिएगा, इसका ऑप्शन बी सही हो जाएगा, अन्नागार या फिर ध्यानागार। क्वेश्चन नंबर 21, निम्नलिखित विद्वानों में से हड़प्पा सभ्यता का सर्वप्रथम खोजकर्ता कौन था? तो आपको पता है हड़प्पा सभ्यता की खोज जो है वो की आपके दयाराम साहनी ने। उन्होंने सबसे पहले हड़प्पा नगर खोजा और हड़प्पा जो है वो रावी नदी के किनारे है, ये याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 22, निम्नलिखित में से कौन हड़प्पा संस्कृति के अध्ययन के साथ संबंधित नहीं है? तो इसका ऑप्शन 4 सही है, पी एस वत्स। देखिए चार्ल्स मेसन जो है उन्हीं को सबसे पहले ये ऑर्डर मिला था कि आप खोज करिए सिंधु घाटी सभ्यता की, तो उन्होंने दयाराम साहनी को काम पे लगाया था। कनिंघम जो है उन्होंने भी सिंधु घाटी सभ्यता की खुदाई में काफ़ी काम किया है। एम व्हीलर का भी इसमें काफ़ी योगदान है, लेकिन पी एस वत्स का कोई योगदान नहीं है सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता के। क्वेश्चन नंबर तेईसवां, निम्नलिखित में से किस द्रव्य का उपयोग हड़प्पा काल की मुद्राओं के निर्माण में मुख्य रूप से किया जाता था? तो इसका ऑप्शन सही हो जाएगा टेराकोटा। टेराकोटा क्या होता है? जैसे मिट्टी को पिघला के एक लाल रंग का लेप वो लोग बनाते थे, उसी को टेराकोटा कहते थे। उसे फिर वो उसे ढाला करते थे, बर्तन ढाला करते थे, सिक्के ढाला करते थे। तो टेराकोटा का अगर द्रव्य की बात की है तो आप इसमें टेराकोटा लगाएंगे, टेराकोटा का उपयोग किया जाता था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चौबीसवां कि हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में अग्रणी थे? सबसे ज़्यादा उत्पाद वो किसका करते थे? तो सबसे ज़्यादा हड़प्पा के जो लोग थे वो कपास का उत्पादन करते थे। मैंने पहले भी बताया कि वो लोग व्यवसायी थे, वो कृषि पे खाने की चीज़ों के उत्पादन में उतना उनका ध्यान नहीं था। उनका ध्यान था कि कौन सी चीज़ें ऐसी हैं जो ज़्यादा प्रॉफिट देंगी, जो ज़्यादा लाभ देंगी, तो वो कपास का ज़्यादा उत्पादन करते थे और जौ और गेहूं के बजाय। तो इसका ऑप्शन सी सही हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है, हड़प्पा की सभ्यता किस युग की थी? कौन से युग में उसे रखा जाता है? तो वो एक कांस्य युगीन सभ्यता थी। उस समय कांसे का प्रयोग शुरू हो गया था। और कांसा क्या होता है? कांसा आपका बनता है टिन और कॉपर को मिला के, यानी जब आप टिन के साथ तांबे को मिक्स करते हैं तो कांसे का निर्माण होता है। और हड़प्पा की सभ्यता जो थी उसे कांस्य युगीन सभ्यता भी कहा जाता है। धन्यवाद दोस्तों।
वीडियो आपको कैसी लगी ये कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और अगर ये वीडियो आपके लिए कहीं से भी हेल्पफुल थी तो इसे लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। आगे भी मिलते रहेंगे और ढेर सारी वीडियो के साथ। Keep watching, keep learning.